अगर यह वर्ड है तो रियलिटी क्या है तो हमारे सामने एक पेशेंट है जिनकी स्कार रिवीजन सर्जरी अभी इस से लगभग एक महीने पहले वोई थी? दो महीने पहले और हर पेशेंट को जैसे एक महीने के बाद हम लोग फॉलो अप लिजर सेशन के लिए बुलाते हैं तो यह एक महीने में नहीं दो महीने के बाद फर्स टांग लिजर के लिए आप आई हैं सर्जरी के बाद इनके अगर पुडाने स्कार को देखें तो कुछ इस तरह से यहां उपर दिख रहा है साइड में एक पहले का इसकार का चोटा सा वीडियो क्लिप या फोटो जो अभी इनके फेस पे देखते हैं कि वह इसकार कहा था और फिर इनसे भी कुछ पूछते हैं कि आखिर इनका कैसा एक्सपेरियंस रहा यहां सिर्जन प्लास्टिक सेजरी हास्पिटल राची में जब अपने सकार सेजरी के लिए आई क्योंकि किसी भी जगह अगर हम किसी भी प्रॉसेस से या किसी भी टार्गेट से लेकर के जाते हैं तो हमें इसा मन में एक कन्फूजन होता है कि पता नहीं कहां जा रहे हैं लेकिन वह कन्फूजन फिर बाद में कितना confidence में change होता है शायद एक example वह हम दोब देख पाएंगे तो जस्ट अब इनके शेहरे के ऊपर देखते हैं जगह इनका बीच में forehead आज कुछ ऐसा देख रहा है बस एक पतला सा line जो कि normal frontal crease को match कर रहा है और दोनों इन पे जड़ा सा elevation यह किसी भी scar revision surgery में जब इसकार को exercise करते हैं तो margin पे थोड़ी सी a skin bunching होती है विच टाइम वो correct हो जाता है तो बहुत हद तक यह acceptable है और एक नजर में एकदम कुछ नहीं देखता है बहुत ध्यान से दिखने पे एक line दिखता है आप कितना satisfied हैं बताइए अपना कैसा experience रहा आपका मेरा बहुत अच् पर काफी अच्छा है मैं बहुत खूज हूँ है वाकई में बहुत अच्छा result है और हर पेशेंट में ऐसा हम क्लेम नहीं कर सकते हैं कि हर पेशेंट में हम ऐसा ही result produce कर पाएंगे क्योंकि हर इंडिविजुल के skin की quality उनका healing process scar का position, orientation सारा कुछ अग होता है तो उस respect में आज क कि दो महिने के बाद follow up में ये scar का result बहुत और बहुत से भी बढ़िया है और ये हम confidently कह सकते हैं कोसिस हर पेशेंट में रहती है कैसा ही result हो आपको अच्छा लगा है यही हमारे लिए बड़ी बात है best of luck